तो हाई गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हो गई। आज के इस वीडियो में जो हम लोग देखने वाले हैं कि Mahindra Thar जो है इंडियन कार मार्केट में जो है इतनी ज़्यादा सक्सेसफुल कैसे साबित हुई। अभी जो है इंडियन कार मार्केट कोई आसान मार्केट नहीं है, इंडियन कार मार्केट एक पेचीदा मार्केट है। उनमें से जो है महिंद्रा एंड महिंद्रा के द्वारा बिकने वाली ये Mahindra Thar असल में इंडियन कार मार्केट में कैसे इतनी कम समय में जो है इतनी ज़्यादा सक्सेसफुल साबित हुई। वेल, अब ये जो है सक्सेसफुल में जो है इसको कम समय में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इसकी नेक्स्ट जनरेशन बोले तो जो नया अवतार मार्केट में आया है उसने भौकाल मचा के रखा है। लेकिन इस बात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि ये गाड़ी जो है कई सालों से है जो है इंडियन कार मार्केट में जो है अवेलेबल तो थी ही, लेकिन कैसे जो है इंडियन कार मार्केट में जो है इसने पकड़ बनाई थी। अभी जो है इसी के बारे में बात करते हैं, तो फटाफट से जो है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। पॉइंट एक से चालू करते हैं कि भैया जो दिखता है वही बिकता है। Mahindra Thar जो है पहले ऐसा लगता था जैसे देसी अपनी जो गाड़ियाँ होती है वैसे ही अपने गांव कस्बों में चलने वाली गाड़ियाँ ऑफ रोडिंग व्हीकल जिसको हम कहते हैं वही लग रहा था। लेकिन जैसे ही महिंद्रा एंड महिंद्रा ने इसको अपग्रेड जो किया है, क्योंकि इस नए जनरेशन थार को जो है देखे ऐसा लगता है जैसे महिंद्रा ने इसको जो है क्या ही गजब बनाया है, क्या ही गजब। इसके लिए मेरे पास शब्द नहीं है। जो होता है ना भोकाल, वो ये भोकाल है। शायद ही कोई कार एंथुसियास्ट कोई ऐसा होगा जिनको जो है ये गाड़ी लुक्स के मामले में पसंद ना आए। जहाँ पर जो है एक तरफ जो है अपना फोर बाई फोर मिलता था, चारों पहियों में पावर मिलती थी ऑफ रोडिंग के लिए, वहीं पर दूसरी तरफ जो है अगर मेरे को कहीं पे शादी फंक्शन में ले जाना हो या फिर अपने शहरों में चलानी हो, मेरी ऑफिस में ले जाना हो, तो वहाँ पर जो है बेहतरीन लुक्स देने के लिए जो है आगे जो है डे टाइम रनिंग लाइट, बेहतरीन से अपनी गाड़ी के लुक्स और चारों पहियों में पावर तो दी ही गई थी। अब वहाँ पे 18 इंच के अलॉय व्हील डाल दिए हैं। ऑफ रोडिंग गाड़ी में alloy wheel Indian car market में पहली बार इंडियंस ने देखे थे, जो काफ़ी ज़्यादा उनको पसंद आए थे। और सबसे मज़े की बात ये थी कि ये जो है गाड़ी 4 मीटर के अंदर की गाड़ी थी। बात करें इसमें मिलने वाले फीचर की, तो इसमें 7 इंच का infotainment system, connecting car technology, off roading के लिए four by four with manual engage gear, day time running light और टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम, 18 इंच स्मोक अलॉय व्हील और स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो कंट्रोल। और आगे बात करें तो और इस गाड़ी को देखकर कहीं से भी ऐसा नहीं लगता कि ये गाड़ी जो है अपनी पुरानी जनरेशन को जो है कंटिन्यू करते हुए ये धीरे-धीरे मतलब वो विकसित हुई है। ये एकदम मार्केट में फ्रेश प्रोडक्ट लगता है। ये गाड़ी जो है इंडिया में जो है इतनी सक्सेसफुल होने के पीछे एक और कारण है कि इंडिया के लोग जो है अब जो है बोर हो गए थे अपने कॉम्पैक्ट एसयूवी को लेकर और उनको देखकर, क्योंकि यहाँ पर जो है मारुति ब्रेजा भी एसयूवी है, वो मारुति की एस्प्रेसो भी एसयूवी है, टाटा की हैरियर भी अपनी एक एसयूवी है और अपने लैंड रोवर वो सब तो एसयूवी है ही।
लेकिन बात करें इनकी ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटी की तो नहीं, वो तो है ज़ीरो। ये जो गाड़ियाँ जो ऑफ रोडिंग के लिए बनाई जाती है वो अलग होती है और जो अपने शहरों में चलाने के लिए डेली यूज़ के लिए जो गाड़ियाँ होती है वो अलग होती है। उन दोनों का जो है कॉम्बिनेशन आज तक ऐसा आया ही नहीं था और जो आया था जिन्होंने ऐसी हिम्मत की थी पहले भी, वो काफ़ी बुरी तरह से फेल हुए थे। अब बात करते हैं सबसे मेन चीज़ के बारे में जो है इसका इंजन। इसका इंजन जो है 2.0 लीटर का डीजल इंजन में मिलता है, लेकिन उसी के साथ में अब जो है कंपनी ने जो है डिमांड को देखते हुए 1.5 लीटर का जो है पेट्रोल इंजन भी मार्केट में उतार दिया है। क्यों? क्योंकि टैक्स बचाने के लिए और कॉस्ट को कम करने के लिए। कॉस्ट कम करने के लिए जो है उन्होंने ये अपना पेट्रोल इंजन ये कम सीसी का उतारा है मार्केट में। तो इस गाड़ी में जो है 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन और 2.0 लीटर का जो है डीजल इंजन देने से सबसे बड़ा फ़ायदा हुआ कंपनी को ये कि उनको जो है लॉयल कस्टमर मिल गए। कैसे? क्योंकि भैया जिनको जो है फोर बाई फोर लेनी थी, जिनको अपना डेली यूज़ के साथ अपना थोड़ी बहुत ऑफ रोडिंग भी उनको करनी थी, जिनके अंदर कीड़ा था ऑफ रोडिंग का और जिनको डीजल इंजन ही चाहिए था, उनके लिए तो ये है ही। उसी के साथ में जो है जिनको फोर बाई टू चाहिए तो उनके लिए एक सस्ता पेट्रोल ऑप्शन भी दे दिया और फोर बाई टू उसमें कर दिया मस्त। जिससे क्या हुआ, थार की जो प्राइस है वो अपने कंपटीशन से काफ़ी ज़्यादा नीचे आ गई और ये प्राइस पॉइंट उस टाइम पे कम हुआ जब जो है मारुति की जिमनी ऑलमोस्ट आने वाली थी। अब तो आ गई खैर, लेकिन उस टाइम पे कि जब मारुति की जिमनी आने वाली थी और गुरखा लॉन्च हो गई थी, तो क्या हुआ कि कंपटीशन को सीधा लग गया झटका। वाह भाई, धंधा करना तो कोई महिंद्रा से सीखे। और रही बात मार्केटिंग की, तो वो तो जो है इन्होंने कोई कसर छोड़ी ही नहीं। इस पे मेड इन इंडिया का टैग जो है लगाकर महिंद्रा ने जो है खूब इसको सेल आउट किया है। और नो डाउट गाड़ी भी अच्छी है क्योंकि इसमें 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन के साथ और 2.0 लीटर का जो है डीजल इंजन दिया गया है, जो फोर बाई फोर की पावर के साथ में जो है 15 के एम पी एल की जो है माइलेज देता है। और सबसे बड़ी बताएं हैरानी क्या थी कि हैरानी ये थी कि अपना अगर कोई ऑफ रोडिंग व्हीकल और कोई प्राइवेट व्हीकल अगर दोनों को मिक्स किया हुआ कोई प्रोडक्ट हमको चाहिए, अगर मैं मार्केट में लेने गया तो मुझे जो है लगभग 50 से 55 लाख बोले तो 70 लाख तक खर्च करने पड़ेंगे मिनिमम, तब जाके जो है मुझे कोई डिफेंडर वगैरह ऐसे कुछ गाड़ी मिलेगी जो मुझे ऑफ रोडिंग के साथ में जो है अपनी डेली यूज़ के लिए भी कोई गाड़ी मिल जाएगी। ऑफ रोडिंग भी मेरी उसमें होगी और अपनी डेली यूज़ के लिए भी मैं उसको यूज़ कर सकता हूँ। लेकिन थार ही एक ऐसा ऑप्शन इंडिया में बना है जो इतने कम प्राइस पॉइंट पे जो है हमको डेली यूज़ के लिए भी गाड़ी दे रहा है और जो है हमको ऑफ रोडिंग के लिए भी एक गाड़ी प्रोवाइड कर रहा है, जिससे मेरा ऑफ रोडिंग का कीड़ा भी शांत हो गया और मुझे अपने सेकेंडरी कार अपने लिए बाय नहीं करनी पड़ेगी। और ये तो सभी जानते हैं कि एक गाड़ी को मेंटेन करना जो है ज़्यादा आसान होता है कंपेरेटिव टू आपके पास अगर दो गाड़ियाँ हैं। अगर मेरे पास सिर्फ ऑफ रोडिंग के लिए गाड़ी होती, मेरे पास पैसा भी होता, अगर मेरे पास सिर्फ ऑफ रोडिंग के लिए गाड़ी रहती तो वो गाड़ी सिर्फ घर में धूल ही खाती।
इसको तो मैं डेली निकालूंगा, डेली वो सब मैं कर सकता हूँ, हाँ, लेकिन अभी मेरे पास थार नहीं है। तो चलो भाई यही थे कुछ छोटे मोटे फैक्टर जिसकी वजह से जो है इंडियन कार मार्केट में जो है थार छाई हुई है। बाकी थोड़ी सी भी अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना ऐसी और इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए।